हेलो फ्रेंड्स, अगर आप इंडिया में ecommerce करना चाहते हैं, ऑनलाइन सेलिंग करना चाहते हैं और आपको ये जानना है कि कौन सी कैटेगरीज ऐसी हैं जिसमें हंड्रेड परसेंट आपको ग्रोथ ज़रूर देखने को मिलेगी या आपको सक्सेस होने से कोई रोक नहीं सकता है, तो बेसिकली ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ और सिर्फ तीन ऐसी कैटेगरीज बता रहा हूँ ऑनलाइन सेलिंग करने के लिए। भले ही आप amazon पे बेच रहे हो, flipkart, Meesho, jiomart अपनी खुद की ecommerce वेबसाइट से सेलिंग करना चाहते हो या अभी आपने सेलिंग स्टार्ट नहीं की है, ऑनलाइन सेलिंग करने की सोच रहे हैं, तो ये सिर्फ और सिर्फ ओनली थ्री कैटेगरीज ही ऐसी हैं इंटरनेट पे जो ऑनलाइन सेलिंग के लिए बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं। और अगर आप इन कैटेगरीज में आते हैं तो मे बी आपका ब्रांड एक बहुत बड़ा ब्रांड बन जाए। और ये कैटेगरीज ऐसी हैं जिसमें अगर आपने अपनी क्वालिटी को अच्छे से इम्प्रूव किया और क्वालिटी कंट्रोल पे अच्छे से ध्यान दिया, डेफिनेटली आपको ग्रो होने से कोई रोक नहीं सकता है। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। बात करते हैं सबसे पहली कैटेगरी की। देखिए, अगर आपको ऑनलाइन सेलिंग करना है जो कि ऑफलाइन सेलिंग से काफ़ी अलग है आज के ज़माने में, तो याद रखिए सबसे टॉप पे जो कैटेगरी इंटरनेट पे या ऑनलाइन रहती है वो है फैशन एंड ब्यूटी। सबसे ज़्यादा अगर आपने पिछले पाँच सालों में देखा हो तो जितने भी बड़े ब्रांड्स थे जो आज करोड़ों का टर्नओवर लेके आ रहे हैं, वो सबके सब इसी कैटेगरी को टारगेट करके इंडिया में ग्रो हुए हैं। क्योंकि आज की इंडिया की जो नई पॉपुलेशन है, न्यू जनरेशन है, वो इस कैटेगरी को इंटरनेट मीन्स ऑनलाइन बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली शॉपिंग करती है या शॉप करती है। देखिए, अगर आप फैशन कैटेगरी में जा रहे हैं, भले ही यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंपटीशन हो, क्यों ऑर्डर बहुत ज़्यादा है, बट ये कैटेगरी ऐसी है कि अगर आपका ब्रांड चल निकला तो फिर आप बहुत आगे निकल जाएंगे। फैशन कैटेगरी चूंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा ecommerce पे ऑर्डर आते हैं, तो ये कैटेगरी अगर आप टारगेट करते हैं तो आप देखेंगे कि आप बहुत जल्दी ग्रो कर पाएंगे। और इसी की इसी के साथ में ब्यूटी, देखिए ब्यूटी कैटेगरी इंडिया में हमेशा से ही ग्रो ग्रो हुई है और बहुत ज़्यादा ग्रो हुई है। फिलहाल पिछले पाँच सालों में ब्यूटी कैटेगरी भी इंडिया में डोमिनेट करती हुई नज़र आ रही है। तो अगर आपका आपका ब्रांड ऐसा है जो कोई क्रीम, कोई बॉडी लोशन या इनसे रिलेटेड कुछ आप बनाते हो या बनाने की सोच रहे हैं और आपकी क्वालिटी और सेल प्राइस ये एक्सीलेंट है, डेफिनेटली आप ग्रो करेंगे। भले ही थोड़ा टाइम लग जाए, लेकिन आप ग्रो हंड्रेड परसेंट करने वाले हैं, क्योंकि फैशन एंड ब्यूटी, ये जो दो कैटेगरी है ना, ये सबसे ज़्यादा ऑर्डर गेन करती है और इसमें हजारों लाखों में ऑर्डर्स आते हैं। तो अगर आप सबसे ज़्यादा ऑर्डर लाने की सोच रहे हैं, जल्दी ग्रो करने की सोच रहे हैं, तो आप इस सेगमेंट को टारगेट कर सकते हैं। ये सेगमेंट ऐसा है जो इंडिया में अगले बीस सालों में बहुत ज़्यादा बूम करेगा और अगर आप उसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आप इस कैटेगरी में जा सकते हैं, बट प्रॉपर प्लानिंग के साथ और प्रॉपर रिसर्च करने के बाद, क्योंकि इस कैटेगरी में बड़े बड़े ब्रांड भी सेल करते हैं। तो अगर आपको वहां पे स्टैंड आउट होना है तो आपके पास अपनी एक रोबस्ट पॉलिसी होनी चाहिए, डेफिनेटली आप इसमें ग्रो करेंगे। बात करते हैं सेकंड कैटेगरी की। Second category health and personal care. ये भी एक ऐसी कैटेगरी है जो इंडिया में पिछले तीन सालों में बहुत ज़्यादा उभर के आई है और आगे आने वाले लगभग बीस से पच्चीस साल ये कैटेगरी इंडिया में बहुत तेज़ी से ग्रो होगी, क्योंकि हेल्थ एंड पर्सनल केयर ये आज इंडिया में जितने भी न्यू जनरेशन के लोग हैं उनको एक बहुत बड़ा नीड बन चुका है उनके लिए, और हर आदमी अपनी हेल्थ और अपने पर्सनल केयर पे ध्यान दे रहा है। जितने भी लोग ऑनलाइन शॉपिंग करने आते हैं या ecommerce पे आते हैं शॉपिंग करने, चाहे amazon, flipkart, Meesho, jiomart कहीं भी जाएं, but health and personal category ऐसी अब कैटेगरी बन चुकी है जिसमें ऑर्डर्स या डिमांड बहुत ज़्यादा है। हाँ, उतनी नहीं है जितनी ब्यूटी या फैशन की है, बट सेकंड पे इसका नंबर आता है। तो अगर आप कुछ ऐसा प्रोडक्ट ला रहे हैं, कुछ ऐसा टूल बना रहे हैं या कुछ ऐसा बना रहे हैं जो लोगों की प्रॉब्लम को सॉल्व करता हो, उनका हेल्थ या पर्सनल केयर को मेंटेन रखने में उनकी हेल्प करता हो, डेफिनेटली आप ग्रो कर पाएंगे। बात करते हैं थर्ड कैटेगरी की, लास्ट बट not least, वो है home and kitchen. Home and kitchen ये एवर ग्रोइंग कैटेगरी है ecommerce में। अगर आप होम एंड किचन में जाते हैं तो यहाँ पे बहुत सारे सब सेगमेंट हैं, थोड़ा कंपटीशन भी आपको कम देखने को मिलेगा, बट ये कैटेगरी भी इंडिया में बहुत ज़्यादा चलती है। होम एंड किचन में क्या है कि यहाँ पे बहुत सारी कैटेगरीज ऐसी हैं जहाँ पे इन्वेस्टमेंट ना के बराबर है और आप हंड्रेड परसेंट ग्रो कर सकते हैं। बेशक इसमें उतने ऑर्डर नहीं है जितने पहले दो कैटेगरीज में हमने बताए हैं, बट ये भी कैटेगरी इंडिया में बहुत ज़्यादा चलती हैं। तो ये सिर्फ और सिर्फ तीन ही कैटेगरी ऐसी हैं जिसमें इंडिया में सबसे ज़्यादा ऑर्डर रिसीव होते हैं, चाहे वो amazon हो, flipkart हो, Meesho हो, jiomart है, या आप अपनी खुद की ecommerce वेबसाइट बना के अगर बेच रहे होंगे और लास्ट थ्री इयर्स का डेटा अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो आप ये देखेंगे कि इस कैटेगरी में बहुत ज़्यादा डिमांड है। तो ऑब्वियस सी बात है, जिस चीज़ की डिमांड ज़्यादा है अगर आप वो चीज़ सप्लाई करते हैं और एक अच्छे प्राइस पॉइंट पे एक्सीलेंट क्वालिटी देते हैं। तो भले ही आप बड़ों की रेस में पीछे हो जाएं, लेकिन एक समय ऐसा भी आएगा कि आप भी उनके कंपटीशन में आ सकते हैं। तो इसीलिए अगर आप ये सोचते हो कि कौन सी कैटेगरी में जाया जाए, तो यही तीन कैटेगरीज ऐसी हैं जो आपको जल्दी ग्रो करा पाएंगी। बाकी भी चीज़ें सेल होती हैं क्योंकि ऑनलाइन तो सब कुछ बिकता है, लेकिन बाकी चीज़ों की डिमांड या जो कह सके मांग है या जो कस्टमर कन्वर्जन रेट है तो वो कम है। लेकिन इन तीन कैटेगरीज की जो डिमांड है ना वो इंडिया में बहुत ज़्यादा है और इन कैटेगरीज में बहुत बड़े बड़े आपको ऑनलाइन सेलर भी दिखाई देंगे और बहुत छोटे सेलर भी दिखाई देंगे जो अच्छा कर रहे हैं, उनको भी दिन के चार सौ पाँच सौ ऑर्डर मिल जाते हैं, बशर्ते क्वालिटी मेंटेन रखना पड़ेगा। और अगर आप थोड़ा सा अच्छे से काम करोगे तो आप इसमें उन सेगमेंट को टारगेट कर सकते हो जो नॉन रिटर्नेबल है, मतलब हेल्थ एंड पर्सनल केयर या ब्यूटी। इनमें कुछ सेगमेंट ऐसे हैं ना जो ओनली रिप्लेसमेंट है, उनको कस्टमर रिटर्न नहीं कर सकता है। आप उस सेगमेंट में चले जाएं और उसका फ़ायदा उठा लें, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप अगर अपनी बिजनेस की प्लानिंग करेंगे, ecommerce business में आएंगे, तो आपको ग्रो होने पे कोई रोक नहीं सकता। हाँ, अगर आप नए हैं तो मे भी थोड़ा सा टाइम लग जाए आपको, लेकिन आप ग्रो होगे। बशर्ते ये है कि अब वो ज़माना नहीं रहा कि आप दो चार प्रोडक्ट लेके आए, लिस्ट करके भूल गए कि ऑर्डर भी आ रहा है कि नहीं आ रहा है। उस टाइप के सेलर अब उतना नहीं चल पाते हैं। आपको सीरियसली ecommerce करना पड़ेगा। दिन के भले ही आप दो घंटे दें, बट उन दो घंटे में आपको, उन टू आवर्स में आपको ecommerce के लिए ही सोचना पड़ेगा और एक अच्छी पॉलिसी बना के आगे निकलना पड़ेगा। मतलब अगर आप केयरलेसली काम करेंगे तो फिर आप ecommerce पे नहीं चलने वाले हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much for watching.